स्वागत है मेरे प्यारे बच्चों आपका, आपकी अपनी हिंदी की कक्षा में। आज हम अपना नया पाठ आरंभ करेंगे अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक तरंग कक्षा एक बाय ब्रेन रूट सीरीज, और हम पाठ छः का अध्ययन करेंगे। हमारे पाठ का क्या नाम है? LALCHI NONU. चित्र पर आधारित गतिविधि। तो चलिए समझते हैं इसे। उपयुक्त चित्र टॉफी, चॉकलेट और केक के हैं। सबके मुंह में पानी आ गया टॉफी, चॉकलेट और केक को देखकर। इनके साथ-साथ अन्य चीज़ों को अधिक खाने से क्या परेशानियां हो सकती हैं बताओ। अब आपको बताना है, अगर आप इन चीज़ों को अधिक मात्रा में खाएंगे तो क्या-क्या परेशानियां आपको हो सकती हैं। तो दिए हुए स्थान पर आपको क्या लिखना है? परेशानियां लिखनी हैं जो इन चीज़ों को खाने से हो सकती हैं। पाठ प्रवेश। लालच एक बुरी आदत होती है। लालच से हमें कभी संतोष नहीं मिलता और हम हमेशा दुखी रहते हैं। इसीलिए हमें लालच से दूर रहना चाहिए और जो हमारे पास है उसमें खुश रहना चाहिए। नोनू को भी लालच के कारण किसी मुसीबत का सामना करना पड़ा। आइए पढ़ते हैं। तो बच्चों, लालच करना बहुत बुरी बात है। हमारे पास जो है हमें उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। ये नहीं कि हम यह सोचें कि उसके पास जो चीज़ है वो मेरे पास भी हो। नहीं, आपके पास जो है उसमें संतुष्ट रहिए। अगर लालच करेंगे तो हमारी अपेक्षाएं कभी भी पूरी नहीं हो सकती। जैसे अगर हम लालच करेंगे तो हमारे हम में लालच की और भावना बढ़ती जाएगी। तो बच्चों, आप सबको सीखना चाहिए कि लालच करना बुरी बात है। इस कहानी में नोनू एक लड़का है, उसने भी क्या किया? लालच करा, तो वो क्या हुआ? मुसीबत में पड़ गया। चलिए पढ़ते हैं। नोनू नाम का एक प्यारा लड़का था। उसे टॉफियाँ बहुत पसंद थी। एक दिन वह अपनी माँ के साथ अपनी मौसी के घर गया। मौसी ने नोनू की आदत से परिचित थी, इसीलिए वह टॉफियों से भरा मर्तबान ही उसके लिए खरीद लाई थी। नोनू एक बहुत प्यारा लड़का था।
एक दिन वो अपनी माँ के साथ अपनी मौसी के घर गया। मौसी को पता था कि नोनू को क्या पसंद है, टॉफ़ियाँ खाना, तो इसीलिए वो बाज़ार से उसके लिए पूरा टॉफ़ियों का एक मर्तबान ले आई। मर्तबान क्या होता है? कांच का इतना बड़ा जार, बॉक्स होता है, जिसे हम मर्तबान कहते हैं। मौसी ने अलमारी से टॉफ़ियों का मर्तबान निकालकर नोनू के सामने रख दिया। मौसी ने कहा, नोनू तुम्हें जितनी टॉफ़ियाँ चाहिए बेझिझक ले लो। मौसी ने क्या करा, पूरा मर्तबान नोनू के सामने रख दिया और कहा, जितनी टॉफ़ियाँ लेनी है आप ले लो। नोनू ने झटपट मर्तबान का ढक्कन खोला, हाथ भीतर डाल दिया। जितनी टॉफ़ियाँ मुट्ठी में समा सकती थी उसने उतनी टॉफ़ियाँ मुट्ठी में भर ली। क्या हुआ, नोनू को लगा सारी टॉफ़ियाँ ले लूँ। उसने फटाफट मर्तबान का ढक्कन खोला और अपना हाथ कहाँ डाला, मर्तबान के अंदर डाला और उसकी मुट्ठी में जितनी टॉफ़ियाँ आई उसने ले ली। अब आगे क्या हुआ, चलिए पढ़ते हैं। मर्तबान का मुंह बहुत छोटा था। टॉफ़ियों से भरी मुट्ठी मर्तबान के मुंह से बड़ी हो गई। भाई मर्तबान का मुंह तो बहुत छोटा था और जब उसने मुट्ठी भरी तो मुट्ठी उसके मुंह से बड़ी हो गई, इसीलिए नोनू का हाथ बाहर नहीं आ रहा था। उसने बहुत कोशिश की, नोनू का हाथ किससे बाहर नहीं आ रहा था, मर्तबान से। उसने बहुत कोशिश की, अपने दूसरे हाथ से मर्तबान को आगे पीछे किया, उसे तेजी से गोल गोल घुमाया, पर उसका हाथ बाहर नहीं निकला। नोनू की परेशानी देख माँ ने कहा, बेटा अकल से काम लो। उसकी माँ ने क्या कहा कि बेटा अकल से काम लो, अपनी मुट्ठी खोलकर कुछ टॉफ़ियाँ मर्तबान के अंदर गिरा दो, फिर तुम्हारा हाथ आसानी से निकल आएगा। भाई जब मुट्ठी भरी हुई होगी, हम कुछ टॉफ़ियाँ निकाल देंगे तो क्या होगा, हमारा हाथ छोटा हो जाएगा और आसानी से बाहर आ जाएगा। नोनू ने वैसा ही किया, उसका हाथ आराम से बाहर निकल आया। अब हम करेंगे कुछ शब्दार्थ। मौसी, मौसी का अर्थ है मम्मी की बहन। परिचित, जाना पहचाना। बेझिझक, बिना किसी परेशानी के। मर्तबान, छोटे मुंह का बड़ा सा बर्तन, भीतर अंदर। तो चलिए अब हम अभ्यास करते हैं। पहला प्रश्न है, बताओ क्या पढ़ा।
क्या हमें लालच करना चाहिए? नहीं, हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। नोनू को क्या पसंद था? नोनू को टॉफियाँ पसंद थी। मर्तबान का मुंह कैसा था? मर्तबान का मुंह बहुत छोटा था। प्रश्न दो, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाओ। नोनू को बहुत पसंद थी। क्या पसंद थी? टॉफियाँ। नोनू किसके घर गया था? नोनू किसके घर गया था? मौसी के। मौसी बाजार से खरीद कर लाई थी। क्या लाई थी? फल, खिलौने, टॉफियों से भरा मर्तबान या किताबें? तो मौसी लाई थी टॉफियों से भरा मर्तबान। प्रश्न तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। अब आपको कुछ खाली स्थान भरने हैं, चलिए करते हैं। एक दिन नोनू अपनी डैश के साथ अपनी मौसी के घर गया। नोनू किसके साथ गया था मौसी के घर? माँ के साथ। मौसी नोनू की डैश से परिचित थी। किससे परिचित थी? नोनू की आदत से। उसको पता था नोनू को टॉफियाँ पसंद है। मौसी ने नोनू के लिए डैश से भरा मर्तबान खरीदा। किससे भरा मर्तबान खरीदा? टॉफियों से। उसमें क्या थी? बहुत सारी मीठी मीठी टॉफियाँ थी। नोनू ने अपना डैश निकालने की बहुत कोशिश की। क्या निकालने की कोशिश की? हाथ। प्रश्न चार, वाक्यों पर सही या गलत का चिन्ह लगाओ। नोनू बड़ा ही लालची लड़का था। क्या यह वाक्य सही है? बिल्कुल सही है। नोनू एक लालची लड़का था। लालच करना बहुत अच्छी बात है। यह वाक्य बिल्कुल गलत है। लालच करना बुरी बात है। नोनू के घर पर उसकी मौसी आई थी। यह वाक्य भी गलत है क्योंकि नोनू अपनी मौसी के घर गया था। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप एक बार बहुत अच्छे से अपने पाठ का अध्ययन करेंगे और प्रश्न पाँच आप स्वयं करेंगे। तो बच्चों, इस कहानी में हमने पढ़ा कि लालच करना बुरी बात है। हमारे पास जितना है हमें उसमें संतुष्ट रहना चाहिए। आशा करती हूँ आपको यह पाठ बहुत अच्छा लगा होगा। हम पुनः फिर मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए आभार।